ग्राइम अलर्ट डर्ना नहीं, मिटाना है अगली बार जब आप सिग्रेट या बीडी पीने की सोचें, तो खुद से पूचें, ये सिग्रेट या बीडी पीने का क्या परिनाम होगा? तम बाकू आज ही छोड़ें, सहायता के लिए 18-00-11-256 पर कॉल करें, या मिस्ट कॉल दे, 0-1-1-2-9-1-7-1 पर कुछ और चाहिए हो तो बताना, पेट भर के खाना खाओ, बहुत प्यार से बनाया मैंने तुम्हारे लिए अरे माजी, अच्छा हो आप आगी, चल्दी से हाथ मुधो लिजे और मैं आपके लिए गरमा गरम खाना लगा देती हूं, हाई ना? मैं अभी थोड़ी देर में खाऊंगी अरे ये किसका है? अरे आप खाईये, मैं देखकर आता हूं क्या हुआ माजी? क्या हुआ? ये तार किसका है? मेरे इविसर पर क्यों पढ़ा है? आप ही का होगा? मेरा के होगा? अच्छा, अच्छा, अच्छा भूल गया होगा, कोई बात नी, है ले लेती हूं माजी, खाना गर्म गरम तैयार है, जल्दी से आके खालीजे ना? आज बड़ा लाडा आ तुझे मुझ पर? हाँ? मारना चाहती है? माजी, आपको मारना होता तो प्यार से थोड़ी ना मारती अपसे चुन-चुन कर बतले लेती पहले निकल याज दफा होजा मेरे खमरे से बाद कर! हाँ, कांगसा तैयार है ना? कितने बजे? क्यारा बजे? रेजिस्ट्रेशन ओफिस ना? हाँ, हाँ, ठीक है अरे नहीं, घर के लोग जासूस बन गहीं इसलिए फोन छुपाना पड़ता है कल मिलती हूँ मैं तुमसे ठीक है? कागजाद? कैसे कागजाद? रेजिस्ट्रेशन ओफिस? कल तो पूरा दिन साय के तरा पीछा करूँ इसा सुमा का यह अभी तक आई क्यों ने? अब यह तो हमारी कुटन है उश्या जी आप इन्ही का बंगलो खरीद रही है नमस्ति अरे यह तो बंगला खरीद रही है चलो यह तो बड़ी अमीर असामी निकली हमारे सामने कैसा ड्रामा करती है कि यह भिकारन है अशो आज इस बुट्धी का सारा खेल खतम करते है अच्छो ओके ओके चलो भया उस गाड़ी का पीछा करो झुट्प अच्छ कि पिस पतुल कभड़ी पपिस मनौच मनौच कहा है बेटा आज तो जल्दी आने वाला था ना ये लिजे नहीं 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 मेरा हो गया अरे कोई घर में है के नहीं है कहा है सब सीमा सीमा निकला बहार सीमा आजा ये सब तेरी नोट अंकी है ना ये तेल तू नहीं गिराया है ना कि अधिया गिरा कर जखमी करने के लिए अधिया आप में घर कर से जाओं मां अरे अधिया जिंदा क्यों कर रहे हो नहीं हूं ना ना चुड़ियों यहां चुपी थी मुझे पिस... रुप गुधन दर्वंजा छौल गुधन दर्वसा कोल गुधन दर्वासव.. डर्वासव.. धुधन दर्वासव.. अ हाद nak drwâsa.. भख अनीता फो नसे जोटाओ कर दो किसको फॉन मे लारेते है ना किसको फॉन मे लारेते है इधर उख इधर उख अ तेरे कहानियाच काटे अ इध elabor है तो नपक्यों एड़ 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 यह तो गई अब क्या करेंगे अब आपको छोड़के में नहीं जाना चेता अब मा तो आपको छोड़के में नहीं जाना चेता अब मा तो आपके दाथ यहाँ सा नहीं होता भगवान भी कितना गुरूर होता है न अश पर पानी पड़ा था और अम्मा जी का पैर फिसल गया और वानोज उशा जी के शरीर का हमें पोस्ट मॉटम करना चाहिए उनकी मौत की असली वज़े हमें पता चल जाएगी कल उन्होंने मुझे कॉल करने की कोशिश की थी लेकिन तीन चार घंटे बाद उनका फोन बंद आ रहा था तब से मैं उन्हें कॉल करने की कोशिश कर रही हूं लेकिन उनका फोन तब से बंद आ रहा है लेकिन अम्मा के बास तो फोन ही नहीं है हाँ, और कैसी बाते कर रहे हैं आप हरे, पैर फिसल गया, उससे उनकी मौत हुई है, दुरगटना से उनकी मौत हुई है और तुम क्या चाहती हो, कि उनके मरने के बाद भी हम उनके शेरीर के साथ चीरफाड करें, उन्हें और तकलीफ दे, हाँ? Manoj, क्या आप ऐसा चाहते हैं? नहीं, नहीं मैं मा को और तकलीफ नहीं दे सकता है तो चलिए, अम्मा के अंतिम संस्कार की तैयारियां करते हैं आप गंगा जल्ले आएंगी, अंदर मंदिर में ही होगा क्या जल्ले नहीं कर दो कर दो कर दो कर दो अम्मा की कमी हमेशा महसूस होगी हम बनोज ये तुम्हारे इस घर के कागज है ये गाजियाबाद वाले और ये दिल्ली वाले घर के और ये उस घर के जहां तुम पहले रह रहे थे उशा जी की वसीयत के अनुसार अब ये सब तुम्हारे नाम पर है बाकी दो घर का किराया भी मैं वक्त पर दे दिया करूँगी उसकी जरुत नहीं है अशोक सब संभाल लेगा तो मैं चलती हूँ किसी चीज की जरुरत हो तो बोल देना अपना ख्याल रखना सर बहुत दर्द कर रहे है चाय बना दो ना एक अप अधा काम तो गया अच्छा सुन एक काम कर अपनी पहचान का एक सिक्योरिटी गार्ड रग और उसे ये बोलना कि ये औरत हमारे गर के आसपास पी दिखे ना पहली फुरसक में बगा दे इसे वो बात करनी थी बोलना तुमने खा था ना एक फ्लैट मेरे नाम कर दूगी तीरे बोल तेरे जेचो किचन में है अर अगर सुन लिया ना तुमसे शाको जाएगा हम बात करते है ना आचा? वैसे अशोग, मैं क्या बोल रही थी? बढ़ना गर का किराय का पैसा जितना भी आएगा ना वो सब तुम मेरे हाथ में ला कर देगा अपने जीजू के हाथ में नहीं तो मैं आप ले आप ही के हाथ में दूँगा ना? मालकिन तो आप ही हो अरे अब भी मालकिन नहीं बने हूँ वैसे मैं क्या सोच रहे थी कि अब ना मेरा पती भी मेरे अउकाद जैसा होना चाहिए क्या बोलता है दिदी आप कहे तो बिल्कुल ठीक रही हो लेकिन अगर जीजा जी को तलाग दे दिया तुम माकान भी जाएंगे ना अचसे अरे ऐसे रोड़ी ना लाऊंगे ना या पती उसके लिए तेरे जीजु को मेरे लिए अपनी जान देनी पड़ेगी क्याया टुम माकान भी जाएंगे जानी जाएंगे ना बाता हमचसे